नमस्कार आप देख रहे हैं सेल्फ में टिटोरियल आज के इस वीडियो में आप देखेंगे जपान में मेजी पुनस्थाबना के कारण यह टॉपिक जो है एसिया के इतिहांस से लिया गया है यह बहुत ही दिन बहुत दिन से इंतजार किया जा रहा था इस टॉपिक के क्योंकि मेजी पुनस्थाबना है क्या जपान में मेजी पुनस्थाबना जो हुआ था वो क्यों हुआ था इसके कारण क्या थे और किनके विरूद हुआ था इसमें यह सारे जो मुख बिंदू है इनको आपके सामने explain किया जाएगा तो बस आप ध्यान से सुनिएगा वीड तो आपको जपान से संबंधित है, जिसके पहले जो सेलफ में टिटोरियल पे एक वीडियो जो है, जपान का दरवाजा कैसे खुला, यह important topic है, अगर आपने उस वीडियो को देखा होगा, तो या इसको देखने से पहले उस वीडियो को भी देख लिजेगा, आपको काफी help मि लेगा, और इस वीडियो की मैं बात करती हूँ, इस लेक्शर वीडियो को आप फॉलो कीजिए, अगर वीडियो को पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करना न बुलिएगा, चलिए, topic है, जपान में मेजी पुनस थापना, यह topic लिया गया है, एसिया के इतिहांस, एसिया क जपानी वर्ड है, जिसका अर्थ होता है, शांदार, शांदार पुनस थापना, एक संदार शासन की अस्थापना होती है, वो कैसे होती है, चलिए आगे बढ़ते हैं, और एक बाद और ध्यान रखेगा, जब मैं यह लेक्शर जब जारी रखूंगी, तो उसमें कुछ ऐस जैसे वर्ड आएंगे, जैसे शोगुन, समुराई, साथ सूमा, चोशु, तो इस पर ध्यान दिजिएगा, यहीं सारे इंपोर्टेंट शब्द हैं, जिस पर आप पकड़िएगा, इस समझेगा, तो आपकी अच्छी पकड़, यह कोश्चन आपको तो पूरा वीडियो रेश्टोरेशन इन जपान, तो आप सभी जानते हैं, कि एसिया के दो प्रमुक देश, चीन और जपान, जो अपने आपको एकान तवास में रखे हुए थे, और यह दोनों देश, अपने आपको ज़्यादा सब समझते थे, और यह पश्चमी देशों के साथ संपर्क बना नहीं जाते थे, तो एक कात्व आप देखी चुके हैं, एक के आपने जपान भी देखा, चीन भी देखा, तो चीन में सबसे पहले, प्रथम अफिमियूद हुआ, और प्रथम अफिमियूद के द्वारा, ब्रीटिन ने जपान का दर्वाजा खोला, और इस तरह से चीन का बंदरबाट हो गया, तो वहीं बाते जपान पर भी आती है, और जपान में भी जपान का दर्वाजा कि ने खोला थी है, भी आप जानते ही वीडियो अफ्लोड हो चुगा है, अमेरिका ने खोला, वो कैसे खोला, वो उस वीडियो में आप देख सकते हैं, तो चलिए स्टा तावदी श्टाट होती है, शुरू होती है अठारा सो से, तो अठारा सो, उन्चालीस इस्वी में प्रथम अफिमें युद हुआ था, ब्यालीस इस्वी तक, तो इस तरह से उनिस्वी स्टावदी के मद्द में पूर्वी एसिया के दो देश, चीन और जपान में प्रवे से तो पश्मित देशों द्वारा दवाव बनाया जा रहा था, जिस प्रकार अफिम की युद ने चीन का द्वार विदेशियों के लिए खोल दिया, उसी प्रकार अमेरिका के घुसपैट के कारण, जपान का द्वार वे 1833 इस्वी के कानगावा के संधी के द्वारा विद परिणाम सरुप नानकीं की संधी हुई थी, और नानकीं की संधी के संधी के संधी के साथ ही चीन का दर्वाजा विदेशियों के लिए खोल गया, और कनगावा के संधी के संधी के साथ ही जपान का दर्वाजा खोला, लेकिन दोनों में अंतर था, जपान का दर्वाज अमेरिका ने जो किया तो उसके साथ जो भी विद्रो हुए वो जपानियों ने बड़ी सूजबूज के साथ उससे सुलजा लिया और उन्होंने ऐसे विचार काइम किया ऐसे नीति लाग किया कि क्यों न इस पश्चमी देशों से भागने से अच्छा है कि इनके साथ मिल कर इ इनकी जो नई तकनिकी है इनकी जो आधनों की करन है उसको अपना कर जपान का आधनी की करन किया जए जपान को आगे बढ़ाया जए जपान को विक्सित किया जए सेना में सुधार जी किया जए सैनिक विकास किया जए तो यही नीति जपान ने अपनाया और इस तरह से द्वारा विदेशियों के लिए खुल गया जपान का दवार खुलने से जपान के शोगुन की बड़ी बदनामी हुई अब आप देख रहे हों कि शोगुन का मतलब क्या होता है तो चलिए इसमें मैं थोड़ा सा रुकूंगी जपान की सोगुन की जब बात चली है तो सोगुन को तुरक खीलियर कर दो सबसे पहले जपान में जो था समराठ होता था उसके बाद से समराठ अपने केंद्रिये परसासन को सुचारु ढंग से चलाने के लिए प्रदेशों के अधिकारी नियुक्त किये और प्रदेशों के अधिकारी को जो सामन्त होते थे वो सोगुन कहा लाए सामंद को शोगुन कहा गया और उसमें से भी ये जो सेना रखते थे उन्हें समुराई कहा जाता था सामुराई सेना जो था और उसके बाद से सामंद जो थे प्रांतो यानि परदेसों में बटे हुए थे तो उनमें से एक तोकुगावा का साम सोगुन जो था अभी अपना वर्चा सो कायम किये हुए था अठावी शताबदी में तोकुगावा का सोगुन अपना वर्चा सो कायम को ये हुए था इसके अलावें भी और सारे सोगुन थे जैसे चोसु साथ सुमा ये बहुत सारे यानि सामन्त थे और यह सामन्त एक राजा की तरह विवार करते थे तो उस समय जपान का दवार जब खुला तो सोगुन की बड़ी बदनामी हुई वह पश्चिम के तबाव के सामने जुग गया था इसलिए जपान में यह मांग होने लगी कि सोगुन के परभुत्व का अंतो क्योंकि वहां की जनता जो थी सोगुन का विरोध कर रही थी क्योंकि इस सोगुन जो था विदेशियों के समक्ष यानि पश्चिमी देशों के समक्ष छुग गया और उन्हें बहुत सारी शुगदाय जपान में दे दिया था और वह समराट को इसलिए जन्ता विरोध भी कर रही थी और समराट को वास्तिक सासक भी बनाना चाहती थी और इस तरह से ये मांग काफी जोड़ पकड़ने लगा और इसी का परिणाम था 1868 हिस्वी में जपान की एक रक्त हिंद क्रांती गुई जिस तरह से आपने ब्रेटेन में पढ़ा था गौरव पुनक्रांती इसी तरह से ये रक्त हिंक्रांती भी जिसने राज विवस्था में परिवर्तन कर समराट की सक्ति का पुन्रोधार किया और यह प्रसिद मेजी पुनस्थापना के नाम से जबान के इतिहास में इसी घटना को जब सोगुन की सक्ति समाब्त होती है तो इसी घटना को मेजी पुनस्थापना कहता है यानि कि समराट का सासन अस्थापित होता है और मेजी पुनस्थापना होती है तो मेजी पुनस्थापना के प्रिष्ट भूमी में कहें कौन से ऐसे कारण थे तो उसकी जाचाम आगे करेंगे ध्यान से देखिएगा सबसे पहले मेजी पुनस्थापना के प्रमुक कारण मेजी पुनस्थापना के प्रमुक कारण में सबसे पहला आता है ततकालिन विवस्था के प्रति असंतोष ततकालिन विवस्था के प्रति असंतोष तो इसमें जिस समय पश्मी राजो ने जपान का दर्वाजा थपथप आया यानि कि जिस समय जपान का दर्वाजा विदेशियों के लिए खूला उस समय जपान में कई तरह के असंतूस व्यापद थे जपान के अनसभी सामनती घराने पहले भी वह आपने बताया था जपान के अन-सामनती घराने थे जैसे तोकुगावा शोगुण के खिलाफ हो गए हैं बड़े बड़े सामन्तों पर नियंतरन कायम रखने के लिए सोगुन ने कई तरह की रिचाम किये थे, यानि कि अब देखेंगे कि शोगुन जो था जब जापान का दर्वाजा विदेशियों के लिए खुल गया, उस समय सोगुन ने अन्य सामन्तों के साथ कैसा वेभार किया जिसके कारण इसके प्रती, शोगुन के अथता, कुगवा शोगुन के प्रती असंतोस व्यापत हो गया और जो मेजी पुनस्थापना का एक प्रमुक कारण बड़ा, इसको ध्यान से देखियेगा इन्हें अन्य सामन्त थे, इन्हें तो कुगवा के सोगुन जो थे वो चलिए यहां पर थोड़ा सेटिंग करते हैं तो गुगवा के जो सामंत थे वो अनसामंतों के आर्थिक सोशन करते थे अब कैसे सोशन करते तो बड़े-बड़े सामंतों पर अपना नियंतरन कायम रखने के लिए सोगुन को कहीं तरकित जाम किये थे जिससे उन्हें अपारकश्ट पहुंचता सांकिन कोताई कानून सांकिन कोताई एक जपान की कानून है जिसके अनुसार सामंतों को कीले बनाने उसकी मरमत करने लड़ाकु जहाज बनाने सिक्कार डालने और सोगुन की इजाजत की बिना साधी विवा करने की मना ही थी यानि कि शोगुन जो तोकुगावा का सोगुन था अन्द सामन्त इसके एक्षा के विरूद यह ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते थे और उन्हें हर दो साल पर चार महिने के लिए शोगुन की राजधानी यदो में हाजिर रहना पड़ता था जब वे यदो से अपने रियासत में वापस चाते यदो उसकी राजधानी थी जगह का नाम है यदो जब अपने घर हो वापस चाते तो उन्हें बंधक के रूप में अपने बीबी बच्चों को वही पे छोड़ देना पड़ता था और इससे हर सामन्त को राजधानी में ही अपना घर बर रगना पड़ता था जो आर्थिक द्रिष्टी से भार्षवा रुप था यानि कि इस तरह से अनसामन्तों को सोगुन के द्वारा तोकुगावा के सोगुन के द्वारा आर्थिक रूप से टोर्चर किया जा रहा था इतना ही नहीं, इनकी जो भानगी है यही नहीं रुकती है, आगे भी है, जैसे कि राजे के उचे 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 पदों पर、 तोकुगवा परिवार के लोग के ही नेक्ति होती थी, जैसे आप सबी जानते हैं कि तोकुगावा शोगुन जो सासन कर रहा था तो जो राजी के उची उची पद होते थे उनके परिवार के लोग ही नियुक होते थे अन्य सामन्तों को इनसे अलग रखा जाता है शोगुन की इस भेद निती से जैसे अन्य जो सामन्त है इसको देखिएगा यहाँ पर चोसु साथ सुमा और तोसा कुटुम के सामन्त बड़े नराज थे अया मन मुठाव समय के साथ ही बढ़ता जा रहा था जिसके कारण से को आर्थिक द्रिष्टी से बढ़ा दबाया गया जिससे उनकी आर्थिक इस्तिती देनी दिनों दिन खराब होती गए उन्हें मजबूर होकर अपने खर्च में कटावती करनी पड़ी और समुराई सेनीकों को हटाना पड़ा यानि कि यह समुराई एक सेनीकों का एक होती थी और इन्हें यह भी सिख दिया जाता था या यह कहें कि इनकी क्वालिटी थी कि जब यह कभी पराधीन हो या कोई उसकी दूस्मन सेना इन पर आकर्मन करें यह लगे कि यह हार रहे हैं उस समय यह लोग आत्महत्या कर लेते थे खुद को चाकु भोग लेना अपनी यह सारी विशेष्टाइ जपान की इन समुराई सेना की थी तो इस तरह से जब सोगुन के करण अनसमानतों की आर्थिक स्तिति खराब होने लगी दैनी हो गए तो इन्होंने अर्थवयस्ता को और अर्थिक के इस्तिति को सुधारने के लिए समुरावी यानी सेना का जो सं समुराईयों का उनमें असंतोष पैदा हो गया और वे चोरी डगैती करने लगे इससे समाज में अविवस्था फैली और इस तरह से अपने इस्तिती से समुराई काफी असंतुष थे और प्रचलित विवस्था अर्था तोकू गावा सोगुन के परभुत में परिवर्तन चाहते थे इस तरह से समाज का हर वर्ग अन्यसामंत सेना आगे आप देखेंगे बैपारी वर्ग किसान वर्ग किस तरह से सोगुन के सासन से असंतुष था आगे हम देखेंगे कि वैपारी वर्ग, उनिश्वी सताबदी में, जपान के वैपार में प्रयाप्तु नती हुई, और एक नवीन वर्ग का उदे हुआ, जो समाज का एक कत्यंत संपन वर्ग हो गया, समन्तों को अपनी जरुरतों को पूरा करने के लिए इन वैपारियों से कर्ज लेना पड़ा फिर भी, समाज में वैपारियों का स्थान समन्तों के मुकाबले अतनिम्न था, समन्ती वर्ग का उनके प्रती हिंता का भाव वैपारियों को काफी अखरता, जिससे वे समाजिक परिवर्दन के हामी थे, यानि कि एक वैपारी वर्ग हुआ, वो काफी विकास किया, उन्नत ह यहां तेकि वो सामन्तों को भी कर्ज देता था लेकिन समाज में उनका ओधा जो होता सामन्तों से भी नीचे था उन्हें वो प्रतिष्टा वो समान नहीं मिलता जो सामन्तों को मिलता था इस कारण से भी तोकुगावा के सोगुन के खिलाब इनकी असंतुष्टी थी इसके अ नितिक चेतना जगी और वे विद्रोग करने लगे और उनका यह विद्रोग सोगुन विवस्था के विरूद होता था तो आपने देखा किस तरह से समाज के विभीन वर्गो का सोगुन के खिलाप असंतोस व्याप्त था जो मेजी पुनस्थापना में एक अहम रोल आदा किय अर इस परकार से असपश है कि जापानी समराज का प्रतैक वर्ग ततकालीन विवस्था के खिलाप और सबका मुख लक्ष सोगुन विवस्था का अंत करना था ऐसे ही समय में जापान में विदेशियों के परवेस हुआ जिसने इस्तिति को एकदम से बिगार दिया तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरा कारण देखते हैं कि क्या कारण रहा होगा सामन्तों द्वारा सोगुन का विरोध है अब सामन्तों ने सोगुन का भी विरोध किया और कौन से सामन्त जो उसके ही कुटुम के थे हैं उनके ही समकषते हैं जैसे चोसु साथ सूमा पस् मन्तों ने सोगुन विवस्ता का अंध करना चाहा। उनका कहना था कि सोगुन की कमजोड़ी और अदुर दर्शिता के कारणी जपान की शोतंत्रिता और संपरपुता खत्रे में पड़ रही है। अता उन्होंने समराट को अपनी गतिविदी का केंदर बनाना पड़ा और उन्होंने बरबर को निकालो सोगुन को हटाओ तथा समराट की सक्ति बढ़ाओ का नारा दिया। सबसे पहले तो इन सामन्तों ने सोचा कि लोग हित को अपनी तरफ कर ले। लेकिन जब ये संभव नहों हो पाया ति इन्होंने क्या किया समराट को अपने विश्वास मिलिया और उसने ये नारा दिया कि बरबरो को हटाओ, सोगुन को हटाओ और समराट की सक्ति और अपने उपर सोगुन सासन द्वारा लगाई गई पवंदियों को दूर करना था। तो ये था समन्तों द्वारा सोगुन का विरोध तो कुगावा के सोगुन जो थे उसका विरोध था। अब हम देखेंगे विदेशी विरोधी भावना में ब्रीधी। में काफी असंतोज पैदा हो गया। वो घटना क्या थी। जो आपने प्रस्तितिया देखी। जिस तरह से सोगुन इन पश्चिमी देशों के सामने असाहय था। वैसी प्रस्तिति में जपान में विदेशियों के खिला भावना तिव्र होती रही। प्रवल हो और इसी द्रिश्चि से समराट कोमोई, समराट उस समय जो समराट था वो कोमेई था, कोमेई जो विदेशियों के विरुध हो गया। चोसु के सामन्तों के प्रभाव में आकर उसने सोगुन को आदेश दिया कि 25 जून 1863 इस्वी तक सभी विदेशियों को देश से बाहर निकलने की वेवस्था कीजाए। उसने कह दिया, इनके प्रभाव में आकर जो अन्य सामन्त थे, कि इन्होंने जन्ता का वास्ता देकर जन्ता के मना इस्तिती से अगत करया कि इने कहा कि जन्ता चाहती है कि विदेशि जो जपान से बाहर निकले। और तो कुगावा का सोगुन जानता था कि अभी विदेशियों को बाहर निकालना असंभव है। जबकि वहां का समराप ने आग्या देखी, 25 जुन 1830 तक सभी विदेशियों को देश से बाहर निकाला जाए। लेकिन सोगुन सासन के अधिकारी समझते थे, ये हो नहीं सकता है, लेकिन चोसु लोगों का विचार थीक इसके विप्री था, चोसु जो उसके कुटुम के अनसामंत थे, तो उनका विचार विप्री था, उनका ख्याल था कि विदेशियों को सरलता पुर्वक जपान से ख आसपास के छहाज आते जाते रहते थे और किसका आधिकार था चोसु सामंत का आधिकार था तो चोसु सामंत ने अपने करमचारियों को या अदेश देती कि यदि कोई जहाज सिमोनोसिकी के जल्ड अमरूमद से गुजड़े तो उन पर गोली बारी करके उन्हें छत भी छत क निकालने के लिए यह सब एक जाल भी छाय जा रहे हैं तो इस तरह से चोसु सामंत जो है उन्होंने कहा कि जब भी सिमोनस के जल्ड अमरूमद से कोई विदेशी जहाज गुजड़े तो उन्हें छतिक रस्त कर दिया जाए नश्ट कर दिया जाए जबाब में अमेरिकी जबाब में अमेरिकी युद पोत ने भी 16 जुलाई को जापानी किलो पर वार गिया दो युद पोत डुबो दिये गए और इसमें फ्रांस और हालेंड ने अमेरिका की मदद की और जापानी किलो को भारी नुकसान पहुचाया शोगुन ने स्तिती संभालने की चेश्टा क लेकिन उगरवादियों के समक्ष उजकी एगना चली तो इस तरह से चोसु के सामन्तों द्वारा विदेशी भावना भरकाने की कोशिश की गई इस तरह से अमेरिका इसका बिरोधी हो गया अब एक दूसरी घटना का और जिक्र करना चाहूंगी इस तरह से बहुत सारी ऐस बिरोधी विदेशी बिरोधी एक दूसरी घटना घट गए उस दिन साथ सूमा के सामन्त का एक जूलुस निकला जब साथ सूमा के सामन्त आपको पहले ही बता चुके थे कि तोकुगावा के सामन्त इसे सोगुन कहा गया वो सासन कर रहा था इसके अलावे अन सामन्त थे च जुलुस गुजरे तो वहां से जितने भी विदेशी हो या कोई भी हो तो उन्हें उनके सम्मान पुर्वक उनका सम्मान देना पड़ता था देखिए आगे घटना क्या होती है एक दूसरी घटना घट गई एक जुलुस निकला जब कोई समंत या उसका जुलुस सरकों से गुजरता था तब लोग उसे रास्ता देते थे रास्ते से हटका सम्मान परकड़ करते थे साथ सुमा समंत की यातरा के समय रिचार्डसन नाम का एक अंग्रेज अपने तीन घुर्षवार साथियों के साथ जा रहा था उसे समय घटना घटी कि जब यह जुलुस निकल रहा था साथ सुमा समंत का उस समय रिचार्डशन नाम का एक अंग्रेज अपने तीन गुर्षवार साथियों के साथ गुज़र रहा था और यह जुलूस के सामने पड़ गया लेकिन उसने सम्मान दिखलाने के लिए रास्ता नहीं छोड़ा उसे साथ सुमा सामन्त ने अपने अपमान समझा इस पर कुछ समुराई गुज़े में होकर उन पर बड़स परे अब इस चीज़ का अपमान था उस सामंद साथ सुमा सामंद का तो इस तरह समुराई यानी की सेना गुस्से मोग उन्पर बड़स पढ़े और जर्शन की हत्या कर दे ब्रिटिस सरकार ने इसके लिए सोगुन से एक लाख पॉंड का हरजाना मांगा और साथ सुमा को भी हरजाना देने को कहा साथ अंग्रेजी जहाज हरजाना वसूल करने के लिए साथ सुमा की राधानी कागो सीमा पहुँचे उन्होंने नगर पर गोली बारी की और एक जपानी जहाज डुगो दिया इस घटना से जपान में विदेशियों के खिलाब एक बड़ी घ्रीना पैदा हो गई तो इस तरह से ये दो घटना है एक अमेरिकाई घटना अमेरिकी जहाज को कैसे गोली बारी बिछत किया गया और ये एक सम्मान जूलुस को सम्मान देने वाली घटना ये दो घटना है ऐसी घटी जिससे जपान में विदेशियों ब्रोधी भावना भड़ा कूठी तो ये भी मेजी पुनस्थापना का एक कारण बना अब हम आगे देखते हैं जोसु और सोगुन में संगहर्स जोसु और सोगुन में संगहर्स भी मेजी पुनस्थापना का एक कारण था जोसु और साथसुमा सामन तो को विदेशियों चोसु और साथ सुमा सामन्तो को विद्योसियों के समक्ष नीचा देखना पड़ा था अब वे अपने कमजोड़ी महसूस करने लगे थे यानि कि उस समय जब रिचर्शन मारा गया था उस घटना के समय इनकी स्थिती थोड़ी सी सेना कमजोड़ पड़ गई थी तो उन्होंने सोचा कि अब सैनिक सुधार किया जाए और चोसु समुराई तथा समान जनता की मिली जुली अस्थाई सेना संगठी थी अब इस चोसु ने पहले समुराई ये भी एक वनसानुगत चला आ रहा था कि वहीं समुराई ही सासन कर रहे थे उनका एक वर्ग बन गया था लेकिन अब चोसु और साथसुमाल के सामान तो ने एक नई सेना का संगठन करना सेना में सुधार करने की कोशिज की और उन्होंने समुराई और आम जनता को भी मिला कर सेना का संगठन शुरू किया क्योंकि सबसे पहले अधिकार पहले समुराई कहीं होता था सामान जनता को सेना के संगठन में फटकने तक नहीं दिये जाता था अब सामन्त और समान जन्ता एक ही अस्तर पड़ा गया और यह सामन्त साही के अंत का पुरुशुचक सीध हुआ विदेशियों के प्रति चोशु लोगों के उतेजनात्मक निती से सोगुन को बड़ा गुश्चा आया और वह सायनिक कारेवाही कर उसने उनका उनका चोशुओं का दमन करने का निश्चाय किया सोगुन ने उनके विरूद एक बिसाल से न भेजी और चोशु सामन्त बुरी तरक कुछल दिये गए उस समय चोशु सामन्त जब सोगुन का सिकार होना पड़ा उनको लेकिन इस समय साथ सुमा लोगों ने इसका बिरूद किया लेकिन चोशु का साथ किस ने दिया साथ सुमा यानि कि अन जो सामन्त थे उन्होंने चोशु का साथ दिया और वह नहीं चाहते थे कि चोशुओं को बिल्कुल खत्म कर दिया जा इसके लिए शोगुन को अपने कड़े रुख में परिवर्थन करना पड़ा लेकिन चोसु से उसने वादा करा लिया कि वह मिले जूले नए फोजी दस्ते को भांग कर देगा लेकिन जैसे ही चोसु के खिलाब सोगुन ने करवाही की साथ सुमा ने चोसु का साथ दिया और इस तेवर को देखकर शोगुन ने मिलाजुला रुख अक्तियार किया और उसने कहा कि हम चोसु के साथ कोई कड़ा रुख नहीं अपनाएंगे वेकिन उन्हें ये करना होगा कि जो सेना का संगठन कर रहा है उसे भांग करना पड़ेगा और इसके लिए माफी मागनी पड और चोसु में क्रांती का विजुल फूक दिया तो इस तरह से चोसुओ ने उसके खिलाप आवाज उठाई इसपर सोगुन ने चोसु पपुना हबला कर दिया जो सोगुन जो चाहता था कि वह उनसे माफी मांगे अपनी सेना का संगठन जो सेना का गठन कर रहा था उसको तो सोगुन की करवाही का समर्थन किसी दूसरे सामन्त ने नहीं किया। यानि सोगुन ने जब चोशु पर हमला किया, तो उसे लगा कि अन सामन्त भी उसका साथ देंगे, लेकिन सोगुन अकेला पड़ गया। उसका साथ किसी ने नहीं दिया। सोगुन पविदेशव का प्रभाव बढ़ता जा रहा था आता सब ने सोगुन का विरोध खिया युद में इस बार चोशु की सेना ने सोगुन की सेना को बुरी तरफ प्राजित खथिया और इस घट्ना के बाद चोशू और शाध सुमा एक दूसरे के बहुत निकटा गए और 7 मार्च 1866 को उनके बीच एक गुप्त संधी हुई जिसके द्वारा सोगुन सासन का अंत करने का निश्चय किया गया देख लिजे कैसे साथ सुमा और चोसु एक साथ मिल गया सेना का संगठन किया और उन्होंने यह निश्चय किया गुप्त संधी के द्वारा यह शोगुन की सक्ति को खत्म करना है और इसी के साथ ही बिजारोपन हो गया किसका मेजी पुनस्थापना का और इस तरह से शोगु तो कुगावा केई की सोगुन बना वह प्रगतिसिल विचारों का था और सबके साथ मिल जूलकर काम करना चाहता था उसने प्रसासनिक सेन के व्योस्था में कहीं सुधार किये सोगुन को संभलते देखकर चोसु और साथ सुमा के निताओं ने उसे जल्दी से बल वकटाने का निश्चय किया यानि तो कुगावा के जो सामन था के की नाम का एक व्यक्ति बनता है तो कुगावा ही समाज का साम वर्ग का तो वो थोड़ा सा समझदार था तो वो इक्षा रगता था कि सभी को मिला कर सभी की इक्षा के अनुसार कुछ सुधार करते हुए सा ऐसे इस्तिती में चोसु और साथसुमा के जो प्रयास थे, वो असफल हो सकते थे या उनकी इरादों पर पानी फिर सकता था, तो ऐसी इस्तिती में चोसु और साथसुमा के नेताओं ने जल्दी से बल पुर्वाकु से हटाने का कोशिज किया। ने समराट की उम्र उस समय क्योल 15 वर्ष थी, उस पर सोगुन विरोधी सरदारों ने तुरंत अपना परभाव कायम कर लिया। ठीक है, तीन जनवरी 18 ध्यान रखेगा, मेजी पुर्वास थापना यानि कब होता है, 1868 में तीन जनवरी 1868 को, इस समय साथ सुमा और चोसु के फोजों ने साही महल पर अधिकार कर समराट की सकती को पुर्वास थापना की घोजना कर दी, यानि कि सोगुन की जो सकती थी, वो समाप्त हो गई, समराट ने मेजी, मेजी का मतलब होता है, शांदार, समराट ने मेजी यानि सांदार उपनाम धारन किया, इस घट्टा को मेजी इशीन, मेजी इसीन, यह जपानी वर्ड है, मेजी इशीन, यानि कि मेजी पुर्ण स्थापना करते हैं, यानि मेजी का उपनाम धारन करके गधी पर बैठा, और इस घट्टा को मेजी इशीन, यानि कि मेजी पुर्ण स्थापना करते हैं, और इस से अगामी यूग का नाम भी मेजी काल पड़ा, संदार काल, आगे सारे देश पर समराट का एक छत्र शासन कायम हो गया और सदियों से चला आ रहा शोगुन शासन समाप्त हो गया क्योंकि तोकुगवा केई की एक दुरदर्शी व्यक्ति था अता उसने इस परिवर्तन को माल लिया और अपनी राजधानी को सांतिवुर्वक छोड़ दिया और जिसके जो अन्य शोगुन थे उन्होंने इसका विरोध किया वो चाते लड़ाई लड़े और उन्हें लड़ी भी लेकिन उनकी हार हो गई चोशु और साथ सुमा के सामने उनकी एक न चली और इस तरह से जपान में एकदक्त हिन क्रांती हुई जिसके तहत सोगुन का अंत तकुगावा के सोगुन का अंत हो गया और समराट मूझ से ही तो गति पर बैठा और इस तरह से मेजी पुनस्थापना संदार समराट की अस्थापना जपान में हुई और इस तरह से मेजी पुनस्थापना की जो घटना है वो है सामन्त का अंत और समराट की सक्ति का पुनस थापना ओके तो आप समझ गए होंगे 21 तरह से जब एसिया के प्रमुख देश जपान पश्चिमी देशों के संपर्ग में आता है और उसका जपानी जपान का दर्वाजा विदेशियों के लिए खुलता है और विदेशियों के खुलने के साथ ही वहाँ पे समंतों का अंत हो जपान पश्चिमी देशों के साथ मिल कर उनसे कुछ शीक कर कई किस तरह से अपना आधुनी की करन प्रमुख करता है उसके बारे में नेक्स्ट लेक्षर में आपको बताया जाएगा इसके पहले मैं ये भी बताना चाहूंगी मेजी पुनस्थापना तो हो गई और मेजी पुनस्थापना के बाद इनके शासन विवस्था को चलाने के लिए एक नया विधान कायम हुआ, एक नय संविधान हुआ, तो मेजी संविधान का निर्मान तो हुआ है, लेकिन एक छोटा सा रूल लाग हुआ, एक नया विधान हुआ, तो उसके बारे में हम एक टोपिक ले कराएंगे, जिसमें होगा मेज पुनस्थापना, तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, यह वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करना न भूले, और लाइक करें, अपने दोस्तों के भी ज्यादा ज्यादा सेयर करें, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि चीन का जो वीडियो मैंने तो अप्लोड कर दिया है, अब यह जपान का और जपान के बाद, सुदूर दक्षिन, अब पूर्व के जो देश हैं, उनका वीडियो भी मैं लेकर आऊंगी, एसिया के पूर्वी, सुदूर पूर्व के जो देश हैं, इसिया के सुदूर दक्षिनी पूर्व कहेंगे उसको, ओके, तो ठीक है, आप देखिए, समझे, हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आपना ख्याल रखे, पढ़े, दन्यवाद,